हमारी एक गलती हमारे पूरे सिस्टम के डेटा को लॉस कर सकती है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। ये वीडियो थोड़ी लंबी ज़रूर है, लेकिन यहाँ पर मैं लिनक्स के सभी बेसिक टू एडवांस चीज़ों को कवर किया हुआ है, जैसे कि लिनक्स को कैसे download करते हैं, लिनक्स का बूटेबल कैसे बनाते हैं और साथ ही साथ लिनक्स को dual boot में कैसे इंस्टॉल करते हैं। dual boot में लिनक्स को इंस्टॉल करने का प्रोसेस काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है, क्योंकि उसमें आपका डेटा लॉस होने का काफ़ी डर होता है और साथ ही साथ लिनक्स इंस्टॉल करने के बाद कैसे किसी भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हैं, कैसे रिपोजिटरी को फिक्स करते हैं। करीब करीब 50 से 60 परसेंट लोग बूटेबल एरर को फिक्स करते हैं और साथ ही साथ लिनक्स को इंस्टॉल करने का प्रोसेस उन्हें सही से नहीं पता होता है, जिसके कारण करीब करीब काफ़ी लोग अपने डेटा को लॉस कर देते हैं। इवन ऐसा मेरे साथ भी हुआ है, मैंने अपने डेटा को लॉस किया है, तो वो गलती मैं यहाँ पर दिखाऊंगा कि किन कारणों से मैंने भी अपना डेटा लॉस किया हुआ है। मेरा नाम है संदीप और आप सभी देख रहे हैं Pentestblog यूट्यूब चैनल। यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि ऐसी बेहतरीन वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूं। तो चलिए सबसे पहले मैं kali Linux को download कर लेता हूं। उसके लिए आपको अपना ब्राउज़र ओपन करना है। जैसे कि मैं यहाँ पर गूगल क्रोम का यूज कर रहा हूँ। आप सिंपली गूगल क्रोम पर सर्च करें kali Linux download, आपको इसकी ऑफिशियल साइट मिल जाएगी। ये देखिए यहाँ पर मुझे इसकी ऑफिशियल साइट मिल चुकी है। अब उसके बाद आपको कौन सा वर्जन यूज करना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि यहाँ पर दो वर्जन है, एक थर्टी टू बिट का है और एक सिक्सटी फोर बिट का है। जैसे कि आपको सिक्सटी फोर बिट तभी यूज करना है जब आपके सिस्टम सिक्सटी फोर बिट को सपोर्ट करता हो। ये देखिए यहाँ पर एक थर्टी टू बिट का लाइव भी है, आप इससे, इसे भी download कर सकते हैं और एक सिक्सटी फोर बिट का भी लाइव है, आप इसे भी download कर सकते हैं। और वैसे kali Linux कई वेरिएंट प्लेटफॉर्म को सपोर्ट करने लगा है, जैसे कि ये एप्पल के लिए आने लगा है। ये देखिए आप, आपको जो भी यूज करना है आप यहाँ से download कर लीजिए। जैसे कि वैसे मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ कि मेरा सिस्टम सिक्सटी फोर बिट को सपोर्ट करता है या नहीं। तो उसके लिए सबसे पहले मैं अपने माई कंप्यूटर पर राइट क्लिक करता हूँ, फिर उसके बाद मैं यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ पर जाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर सिक्सटी फोर बिट ऑपरेटिंग सिस्टम यानी मेरा लैपटॉप सिक्सटी फोर बिट को सपोर्ट करता है। आप यहाँ से सबसे पहले देख लीजिए कि आपका लैपटॉप किस वर्जन को सपोर्ट करता है। जैसे कि मैंने देख लिया कि मेरा सिक्सटी फोर बिट को सपोर्ट करता है। अब मैं यहाँ से सिक्सटी फोर बिट के इंस्टॉलर को download कर लूँगा। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप I S O image download करना चाहते हैं या टोरेंट। वैसे मैं I S O image को ही प्रेफर करूँगा क्योंकि ये थोड़ा इजी होता है। ये देखिए यहाँ पर ये मेरा डाउनलोडिंग प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है।
तो वैसे ये मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोडेड है, तो यहाँ पर सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ, ये देखिए आप। उसके बाद आपको एक रूफूस की ज़रूरत पड़ेगी जिसकी मदद से आप बूटेबल बनाएंगे। वैसे मैंने रूफूस का लेटेस्ट वर्जन download किया है, तो सबसे पहले अब रूफूस के लेटेस्ट वर्जन को download कर लेते हैं, क्योंकि लेटेस्ट वर्जन में हमारे पुराने बग्स जितने भी होते हैं फिक्स होते हैं। ये देखिए आप, यहाँ पर मैं रूफूस की ऑफिशियल साइट पर आ गया हूँ और मैं यहाँ पर पहले वाले लिंक रूफूस 3.14 पर क्लिक करता हूँ। ये गूगल का ऐड है तो मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर मेरा रूफूस download हो चुका है। चलिए बूटेबल को बनाते हैं। तो उसके लिए आपको एक पेन ड्राइव की ज़रूरत होगी, करीब करीब सिक्सटीन जी बी या थर्टी टू जी बी, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस जी बी का पेन ड्राइव यूज करना चाहते हैं। जैसे कि मेरे पास सोलह जी बी की पेन ड्राइव है, ये देखिए आप। और जैसे ही मैंने रूफूस को रन एज एडमिनिस्ट्रेटर मोड पर ओपन किया, ये देखिए यहाँ पर इसने मेरे पेन ड्राइव को ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लिया। वैसे अगर आपके पास दो पेन ड्राइव हो तो तब आप ड्राइव ऑप्शन को सिलेक्ट करिएगा। वैसे ये नॉर्मली अगर आपके पास एक ही पेन ड्राइव लगी हो आपके सिस्टम में, ये तो सिंगल पेन ड्राइव को डिटेक्ट कर लेगा। फिर उसके बाद आपको अपना बूट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। वैसे इसको I S O image ही रहने देना है, क्योंकि आ, हमारा जो कैली है वो I S O image का है, तो मैंने इसे I S O image पर ही download किया है। आप इसका एक्सटेंशन देख सकते हैं, डॉट I S O है। आपको यहाँ से जी पी टी सेलेक्ट करना है। एम बी आर ओल्ड हो चुका है काफ़ी, और ये एम बी आर वैसे काम भी नहीं करता है सही से, और हमारा सारा प्रोसेस ग्राफिक्स पे है, तो हमको जी पी टी सेलेक्ट करना चाहिए। जो सबसे बड़ी गलती है लोग यही करते हैं कि वो एम बी आर को सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पर आप इस ये गलती अधिकांश सभी लोग करते हैं। यहाँ पर I S O image को नहीं सेलेक्ट करना है। I S O image यदि आप विंडोज़ में बूटेबल बना रहे हैं, विंडोज़ के लिए बना रहे हैं, तो आपको यहाँ पर I S O image को ही चूज करना है। यदि आपका लिनक्स है तो आप यहाँ पर डी डी इमेज मोड को सेलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि ये लिनक्स के लिए है। और करीब करीब सेवेंटी से एट्टी परसेंट लोग यही गलतियाँ करते हैं, वो I S O mode पर ही बूटेबल बना देते हैं। यहाँ पर मैंने डी डी इमेज को सेलेक्ट कर लिया। फिर उसके बाद मैं सिंपली ओके बटन पर क्लिक करता हूँ। ये देखिए यहाँ पर मैंने जैसे ही ओके बटन पर क्लिक किया, यहाँ पर मेरे पास एक वार्निंग मैसेज आ गया कि ये हमारे पेन ड्राइव के सभी डेटा को फॉर्मेट कर देगा। वैसे मेरे पेन ड्राइव में कोई डेटा नहीं है।
और यहाँ पर मेरा बूटेबल स्टार्ट हो चुका है। ये थोड़ा टाइम लग सकता है, तो मैं वीडियो को अभी पॉज कर देता हूँ क्योंकि करीब करीब आधा घंटा का समय लगेगा इसे बूटेबल बनाने में। ये देखिए, यहाँ पर हमारा बूटेबल कंप्लीट हो चुका है। सबसे पहले मैं आपको अपनी पेन ड्राइव दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये मेरी वो पेन ड्राइव है जिसमें पूरी तरह बूटेबल kali Linux का बन चुका है। यही बूटेबल बनाकर लोग काफ़ी पैसे लेते हैं, सिर्फ इतना ही करना होता है। ये देखिए, यहाँ पर मैं लेनोवो का यूज कर रहा हूँ। वैसे लेनोवो में बूटेबल मोड को ओपन करने का ऑप्शन एफ ट्वेल्व होता है, एच पी में एफ नाइन होता है। ये लैपटॉप के वेरिएंट पर डिपेंड करता है कि आपका लैपटॉप कौन है। वैसे आप गूगल कर लीजिए कि आप बूट मैनेजर कैसे ओपन करें। वैसे मेरा एफ लेनोवो है तो मैं यहाँ पर एफ ट्वेल्व की मदद से अपने बूट मैनेजर में आ चुका हूँ। फिर उसके बाद आपको अपनी पेन ड्राइव सेलेक्ट करनी है। जैसे कि मेरी पेन ड्राइव एच पी की थी तो मैंने उसे अपनी पेन ड्राइव को सेलेक्ट कर लिया है। ये देखिए, फिर उसके बाद सिंपली आपको एंटर प्रेस कर देना है। आपके सामने एक पॉपअप ओपन होगा। ये देखिए, यहाँ पर मेरा पॉपअप ओपन हो चुका है। जैसे कि आप क्या इंस्टॉल करना चाहते हैं, तो जैसे मैं इसके ग्राफिक्स को इंस्टॉल करना चाहता हूँ तो सिंपली मैंने वहाँ पर एंटर प्रेस कर दिया। यहाँ पर इसके ये देखिए, यहाँ पर आप अपना लोकेशन चूज कर लीजिए। जैसे कि मैं इंडिया में रहता हूँ तो मैं इंडिया का यूज कर सकता हूँ। आप अपने कीबोर्ड का लेआउट सेलेक्ट करिए। जैसे कि मैं अमेरिकन इंग्लिश का यूज करना चाहता हूँ, ये बाय डिफ़ॉल्ट होता है अमेरिकन इंग्लिश, आप इसे यूज करें अगर आप इंडिया या पाकिस्तान या कई अदर कंट्री में रहते हैं। फिर उसके बाद ये एडिशनल कंपोनेंट के लिए लोड ऑप्शन मांग रहा है। ये देखिए, यहाँ पर इसका एडिशनल कंपोनेंट्स जितने भी हैं वो लोड हो रहे हैं। जैसे कि इसके वाईफाई ड्राइवर्स, मिसिंग फर्मवेयर्स सभी लोड हो रहे हैं। इसने नेटवर्क को भी डिटेक्ट करना शुरू कर दिया है। ये देखिए, यहाँ पर आपसे, यहाँ पर मुझे कह रहा है कि मेरा थोड़ा फर्मवेयर में थोड़ा मिसिंग है, तो मैं इसे स्किप कर देता हूँ क्योंकि बाद में भी फर्मवेयर इंस्टॉल किया जा सकता है। वो मुझे पता है कि ये ब्लूटूथ का फर्मवेयर है जो अभी इस समय मिसिंग है, क्योंकि ये बाय डिफ़ॉल्ट सभी में मिसिंग होता है, तो आप इस पर ध्यान ना दें, आप सिंपली यस करके आगे बढ़िए। ये आपके हार्डवेयर को डिटेक्ट कर रहा है। जैसे कि आप वाईफाई में कौन सा यूज करते हैं, इथरनेट या W LAN zero. W LAN यानी कि आपका एडाप्टर। जैसे कि मैं अभी एडाप्टर पर नहीं हूँ, मैं अभी इथरनेट पर काम कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर इथरनेट को ही चूज कर लेता हूँ। वैसे आप इथरनेट को ही चूज करें बाय डिफ़ॉल्ट, अगर आपका मन उसका भी हो तो आप उसे चूज कर सकते हैं, लेकिन आप इथरनेट को ही चूज करें।
कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इससे। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा नेटवर्क सेटिंग हो रहा है, ये हमको एक आईपी भी जनरेट कर देगा। ये हमारे डीएचसीपी को कॉन्फ़िगर कर रहा है। जितने भी हमारे डायनेमिक होस्ट हैं ये यहाँ से कॉन्फ़िगर हो रहा है। जैसे कि आप जब कमांड टाइप करते हैं I F config, जो आपको आईपी एड्रेस मिलती है सब इसी कॉन्फ़िगरेशन की वजह से मिलती है। ये देखिए हमारा नेटवर्क में थोड़े फेल्ड हुए, तो डोंट वरी, इस पर आप ध्यान ना दीजिए। आप simply do not configure the network at this time, आप इसको सेलेक्ट कर लीजिए, इस पर ध्यान ना दें। आप अपना होस्ट नेम टाइप कीजिए। वैसे मैं इसका कैली ही डिफ़ॉल्ट रहने देना रहने देता हूँ क्योंकि मुझे होस्ट नेम चेंज करने में कोई इश्यूज़ नहीं है। आप अपने हिसाब से अगर चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि मैं Pentestblog यूज कर रहा हूँ, तो आप जैसे अपने अकॉर्डिंग कुछ भी चेंज कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैं सिंपली से बाय डिफ़ॉल्ट रहने देता हूँ, कैली कैली ही मेरा ठीक है। और सिंपली मैं कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ। फिर उसके बाद ये देखिए यहाँ पर अपने यूज़र टाइप करिए। जैसे कि आप अपना यूज़र नेम टाइप करिए कि आप कौन सा यूज़र यूज करना चाहते हैं। जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ पर अपना user name pentestblog use करना चाहते हैं। आप अपना अपनी इच्छा अनुसार जो भी यूज़र नेम यूज करना है आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर Pentestblog का यूज किया है। फिर उसके बाद आप अकाउंट का यूज़र नेम Pentestblog ही रहने देता हूँ। फिर आप अपना यहाँ पर पासवर्ड टाइप कीजिए। जब आपका सिस्टम ओपन होगा तो जो पासवर्ड मांगेगा यहीं से आप जो भी पासवर्ड यहाँ पर सेट करेंगे वही पासवर्ड वहाँ पर आपको डालना होगा। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। वैसे आ, माउस कर्सर काम नहीं करता तो आपको टैब का यूज करना पड़ेगा। ये आपके डिस्क को डिटेक्ट कर रहा है क्योंकि इसके बाद फॉर्मेटिंग का प्रोसेस शुरू होगा। यहाँ पर सबसे बड़ी गलती, लोग जो है इंटायर डिस्क का इंटायर डिस्क को सेलेक्ट करते हैं, ये आपको नहीं करना है। आप अगर वर्चुअल बॉक्स में काम कर रहे हैं तो आप इंटायर डिस्क का यूज कर सकते हैं। वैसे अगर आप dual boot यूज कर रहे हैं किसी बड़े सिस्टम में तो आप मैनुअल का ही यूज करें, आप मैनुअल पर ही जाएं, क्योंकि मैं वहाँ पर इंटायर डिस्क को यूज करने का सलाह नहीं दूंगा क्योंकि उससे हमारा पूरा डेटा लॉस हो जाएगा। सबसे बड़ी गलती लोग यही करते हैं। अब यहाँ पर मुझे जैसे कि मेरा जो है ड्राइव वहाँ पर नहीं शो किया था क्योंकि मैंने वहाँ पर ऑलरेडी kali Linux install करके रखा था। तो यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर एक छः सौ अठहत्तर जी बी का है जिसमें मेरा सारा डेटा पड़ा हुआ है। दो सौ सत्रह जी बी में मैं अपने kali Linux को इंस्टॉल करना चाहता हूँ, एक सौ सात जी बी में मेरा विंडोज पड़ा हुआ है। तो सबसे पहले मैं दो सौ सैंतीस जी बी दो सौ तेरह जी बी में अपने सभी डेटा को इंस्टॉल करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले मैं इसके पार्टीशन को डिलीट करता हूँ। तो आपको सिंपली डिलीट द पार्टीशन पर आ, का इंटर करना है। आप इंटर कर देंगे तो ये सिंपली डिलीट हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको इसके स्वैप एरिया को डिलीट करना है। स्वैप एरिया इसका बाय डिफ़ॉल्ट होता है क्योंकि ये जितनी भी स्वैप की चीज़ें होती हैं इसमें आती रहती हैं, तो आपको सिंपली इसे भी डिलीट कर देना है। बस यहाँ पर दो सौ चौदह जी बी मेरा टोटली कंप्लीट हो चुका है। अब मैं अपने kali linux को दो सौ चौदह जी बी में ही इंस्टॉल करना चाहता हूँ। तो सिंपली आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर दूसरा ऑप्शन चूज करना है, automatically partition the free space. ये ऑटोमेटिकली वहाँ पर फ्री स्पेस जनरेट कर देगा अपने अकॉर्डिंग। फिर उसके बाद all file in one partition को ही सेलेक्ट करना है, क्योंकि ये स्वैप एरिया और उसके साथ साथ लॉजिकल वो सब ऑटोमेटिक बाय डिफ़ॉल्ट कर देगा। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए दो सौ तेरह जी बी बाय डिफ़ॉल्ट और वन जी बी का ये स्वैप स्पेस इसने आ, बना दिया, जो हमारे लिए काफ़ी थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग कम था। तो फिर उसके बाद आपको फिनिश पार्टीशन पर क्लिक करना है। वैसे आप सिंपली यहाँ पर इंटर कर दीजिए। ये पूछ रहा है कि आप जितने भी चेंजेस किए हैं उसको चेंज करना चाहते हैं, यस, मैं यहाँ पर यस करता हूँ क्योंकि मुझे सभी चेंजेस को राइट करना है। फिर उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर कंटिन्यू कर देना है। यहाँ पर जितने भी मेरे चेंजेस हैं वो सेव हो चुके हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर आ, मेरा सिस्टम फॉर्मेट हो रहा है। ये देखिए यहाँ पर फॉर्मेट होने के बाद मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल हो रहा है। kali linux मेरे लेनोवो के सिस्टम में इंस्टॉल हो रहा है। तो इसे इंस्टॉल होने में करीब करीब काफ़ी टाइम लगेगा, क्योंकि इसका जो है एक्स एफ सी ई को इंस्टॉल होने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो इसके लिए सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, वीडियो को पॉज करता हूँ, फिर उसके बाद उसके बाद मैं कंटिन्यू करता हूँ। तब तक के लिए आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट नोटिस है, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे भी बेहतरीन वीडियोस मैं आपके लिए लाऊंगा और उसके साथ साथ आपको जिस टॉपिक पर वीडियोस चाहिए आप सिंपली कमेंट कीजिए, पर हाँ हैकिंग से रिलेटेड ना करिए, क्योंकि यूट्यूब इस समय हैकिंग के ख़िलाफ़ है। बेवजह वीडियो को फ्लैग करके डिलीट करना यूट्यूब की पुरानी आदत है।
यहाँ पर मेरा इंस्टॉल हो रहा है। फाइनली मैंने वीडियो पॉज करने के बाद इसे इंस्टॉल होने में काफ़ी टाइम लगा। तो यहाँ पर मेरा एपीटी का पैकेज भी इंस्टॉल हो रहा है। आपको नेटवर्क मिरर को सिंपली यहाँ पर कंटिन्यू पूछ रहा है, तो मैं यहाँ पर नेटवर्क मिरर को नो कर देता हूँ। आपको नो ही रखना है, क्योंकि आप यस करेंगे तो वहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा। पहली बार मैंने भी काफ़ी डेटा लॉस किया था, करीब करीब मुझे वन ईयर लगे इसे सीखने में। आ, मेरे पास कोई सोर्स नहीं था इसका सीखने का, तो मुझे बहुत प्रॉब्लम होती थी क्योंकि इंटरनेट पर ना कोई वीडियो थी। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको इसका डेस्कटॉप सेलेक्ट करना, जैसे कि आप एक्सएफसीई यूज करना चाहते हैं या जीनोम यूज करना चाहते हैं। जीनोम जैसे पहले हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम था 2018 के पहले ब्लैक स्क्रीन में था और कोई भी ग्राफिक्स एडवांस में नहीं था, तो वो पुराना जो ऑपरेटिंग सिस्टम था वो जीनोम पर वर्क करता था। वैसे जीनोम आप यूज ना करें क्योंकि वो इस समय अच्छा नहीं ल, आ, उसका इंटरफेस है, और जो लेटेस्ट आया है वो एक्सएफसीई पर है, तो आपको एक्सएफसीई का यूज करना है और ये बाय डिफ़ॉल्ट होता है और काफ़ी बेटर। और विंडोज़ का जो लुक है एक्सएफसीई ही सपोर्ट करता है। सिंपली आपको इसको चूज करके टैब का यूज करके आपको कंटिन्यू कर देना है। तो यहाँ पर मैं कंटिन्यू कर दे रहा हूँ, तो इसे इंस्टॉल होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तब तक मैं इस वीडियो को भी पॉज कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पर मेरा जो है इंस्टॉल हो रहा है। तो मेरे पास कोई सोर्स नहीं था, यूट्यूब पर वीडियोस थी, तो मुझे आ, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम रिपोजिटरी पर हुई थी, क्योंकि करीब करीब मुझे वन ईयर लग गए थे। मुझे खुद ही नहीं पता था कि रिपोजिटरी आखिर लोग, जब लोगों की वीडियोस को देखता था तो वहाँ पर ऐसा लगता था कि मेरा क्यों काम नहीं कर रहा, मेरा सिस्टम भी काम करना चाहिए। वैसे मेरा सिस्टम काम नहीं कर रहा था, तब मुझे नहीं पता था कि ये रिपोजिटरी का फ़र्क है। वैसे ये देखिए यहाँ पर ग्रब बूट लोडर इंस्टॉल हो रहा है। जैसे कि आप कोई भी इमेज अगर आप जैसे कि एचपी का जो लोगो होता है उसके बाद जो विंडोज़ का लोगो आता है, अगर आप वैसा लोगो यूज करना चाहते हैं, ये देखिए यहाँ पर ये ग्रब बूट लोडर को आपके ड्राइव में इंस्टॉल करने को कह रहा है, तो आप सिंपली येस कर दीजिए, क्योंकि अगर आप इसे नो करेंगे तो आपका सिस्टम जो है ग्रब आपके सिस्टम में इंस्टॉल नहीं होगा। ग्रब बूट लोडर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे कि आप विंडोज़ देख रहे हैं, विंडोज़ का जो लोगो आता है, ये देखिए यहाँ ये सबसे इम्पोर्टेंट प्रोसेस है। यहाँ पर आपको सेकंड वाले ऑप्शन को चूज करना है, ना आप थर्ड पर जाइए ना पहले वाले पर जाइए। अगर इन दोनों पर आप गए, जो थर्ड होता है वो आपकी पेन ड्राइव है, जो फर्स्ट होगा मैनुअली होगा, जो सेकंड होगा वो आपके डिस्क का डेटा है। अगर आप डिस्क में नहीं यूज करेंगे तो आपका सारा मेहनत अभी ख़राब हो जाएगा। मैं इसे करीब करीब मैंने इसे पाँच छः बार मैंने इसे काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है। तो आपको सेकंड वाले ऑप्शन को चूज करना है, फिर कंटिन्यू पर क्लिक करना है।
ये देखिए यहाँ पर मेरा ग्रब बूट लोडर इंस्टॉल हो रहा है। इसे सिंपली इंस्टॉल होने दीजिए। तो मुझे नहीं पता था कि मेरी प्रॉब्लम जो है रिपोजिटरी की थी। रिपोजिटरी के कारण मेरा कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं हो रहा था, जो फर्स्ट प्रॉब्लम थी रिपो की थी। और मैं kali linux को एज अ प्राइमरी ओएस के तौर पर यूज करता था, अब भी यूज करता हूँ इसे प्राइमरी ओएस के तौर पर। वैसे हैक द बॉक्स के जितने भी मशीन आप करेंगे ना, तो वहाँ पर आपको linux की अच्छी समझ होनी चाहिए दोस्त, क्योंकि इसके जो बेसिक कमांड्स होते हैं टोटली वहाँ पर यूज होते हैं। वैसे आ, मैं इसके बारे में काफ़ी चीज़ बता सकता हूँ, पर एक सेपरेट वीडियो में। वैसे ये मेरा इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। आप सिंपली इस प्रोसेस को फॉलो करिए, आप सिंपली इंस्टॉल कर लेंगे। यहाँ पर कोई बहुत बड़ी बात नहीं है linux को इंस्टॉल करना। linux को इंस्टॉल करना इजी है, पर डिफ़िकल्ट नहीं है। ये विंडोज़ की अपेक्षा इजी होता है, linux काफ़ी इजी है। मुझे तो विंडोज़ थोड़ा डिफ़िकल्ट लगता है, लेकिन linux काफ़ी इजी लगता है, क्योंकि linux में सिंपली आपको कमांड के थ्रू जो काम काफ़ी फास्टली तरीके से होता है। ये देखिए यहाँ पर मेरा सिस्टम ऑन हो चुका है और ये देखिए यही ग्रब था जो आपसे पूछ रहा था इंस्टॉलिंग के लिए। ये देखिए यहाँ पर मेरा dual boot कम्प्लीटली इंस्टॉल हो चुका है। ये देखिए यहाँ पर मैं फर्स्ट वाले ऑप्शन को आ, आ, क्लिक कर लेता हूँ, क्योंकि मुझे kali linux को ओपन करना है। तो यहाँ पर मेरा इंस्टॉलेशन सक्सेसफुल रहा। और dual boot में काफ़ी प्रॉब्लम होती है दोस्त, ऐसा नहीं, मैं काफ़ी वीडियोज़ कई लोगों के देख चुका हूँ कि dual boot में काफ़ी प्रॉब्लम होती है, खास करके linux और विंडोज़ में। यहाँ पर मेरा कैली का लोगो आ रहा है। अब इसके बाद हम सारा काम स्क्रीन रिकॉर्डिंग से करेंगे। यहाँ पर हमारा सारा प्रोसेस हो चुका है। अब अपना जो भी यूज़र नेम वहाँ पर इंटर किए थे, आप उस यूज़र नेम को यहाँ पर डालिए, फिर उसके बाद उसका पासवर्ड डालिए। जैसे कि मैं एक बार रूट से ट्राई कर लेता हूँ, क्या ये रूट ओपन करेगा। वैसे आपको अपने यूज़र नेम के ज़रिए जाना है, फिर रूट में रूट में जाना है। रूट में जंप करने के बाद वहाँ से उसका पासवर्ड को चेंज करना है, तब आप रूट से यहाँ से डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने यूज़र नेम pentestblog का यूज किया था और पासवर्ड जो कि हिडन है, यहाँ पर मैं नहीं बोलूँगा। आप अपना पासवर्ड इंटर कीजिए, फिर उसके बाद सिंपली आप लॉगिन बटन पर क्लिक कीजिए।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इस चैनल को डेफिनेटली यार सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि करीब करीब मुझे वन ईयर हो चुके हैं जो इस चैनल का रेटिंग है अभी काफ़ी डाउन है, क्योंकि बीच में मेरी काफ़ी वीडियोस डिलीट हो गई थी, जिसके कारण अब भी स्ट्राइक पर बना हुआ है ये चैनल। मे बी आज स्ट्राइक या कल कल एक स्ट्राइक हटेगी इस पर, तो उम्मीद करता हूँ। अब हम आ, इस सिस्टम के रिकॉर्डर से रिकॉर्ड करते हैं। अब हम इस सिस्टम के रिकॉर्डर के स्क्रीन रिकॉर्डर से इसे रिकॉर्ड करते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पर सिस्टम का स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन कर दिया है। तो सबसे पहले मैं इसके वाईफाई से कनेक्ट कर लेता हूँ। आप यहाँ पर अपने वाईफाई का पासवर्ड यूज कर लीजिए, डेफिनेटली ये वर्क करेगा। आप इसका लुक, थीम, लोगो सब कुछ देख सकते हैं। यहाँ पर मैं कुछ इशूज को सॉल्व कर देता हूँ। जैसे कि जैसे कि मैं यहाँ पर किसी पर क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर मुझे नॉर्मल क्लिक नहीं मिल रहा है। यहाँ पर सबसे पहले मैं सेटिंग मैनेजर को ओपन कर लेता हूँ। माउस की प्रॉब्लम है ये, तो माउस की प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करें अब मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। आपको सिंपली माउस टच पैड पर आना है, फिर टच पैड पर आपको क्लिक करना है, आपको इसे रहने देना है। आप यहाँ पर पॉइंटर की स्पीड बढ़ा घटा सकते हैं। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर जो मेन है यहाँ पर सिंपली आपको टच पैड का ही काम है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपकी डबल क्लिक की स्पीड क्या होनी चाहिए। आप यहाँ पर वैसे आप नॉर्मल हैं तो आप इसे ना यूज करें। फिर उसके बाद आपको डिवाइस पर क्लिक करना है। आप सबसे पहले मैं इसका कर्सर का जो है साइज़ चेंज कर देता हूँ। आप यहाँ पर आप जौन सा कौन सा कर्सर यूज करना, आप विंडोज़ का यूज करना है तो सिंपली नीचे विंडोज़ के कर्सर को सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैं आ, कर्सर की थोड़ा लंबाई बढ़ा देता हूँ, इसका जो साइज़ है थोड़ी बढ़ा देता हूँ, मैं थोड़ा बड़ा यूज करना पसंद करता हूँ। फिर उसके बाद आप इस डिवाइस पर क्लिक करिए। फिर उसके बाद आपको टच पैड पर क्लिक करना है। ये देखिए, ये सबसे इम्पोर्टेंट ऑप्शन है, इसे यूज करना है, क्योंकि आप सिंपली जब किसी पर क्लिक करेंगे तो वो आ, काम करने लगेगा। जैसे कि हमारा विंडोज़ से बेटर होगा, बेटर होता है ये। जैसे कि अब मेरा नॉर्मली टच करने पर ये काम कर रहा है, नहीं तो मुझे आ, बटन का यूज करना पड़ता था। अब अब दूसरा जो सबसे बड़ा प्रोसेस है मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए हम कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है, जैसे कि जैसे कि मान लीजिए हम लीफ पैड को इंस्टॉल करना चाहते हैं, तो सबसे पहले मैं फायरफॉक्स को ओपन कर लेता हूं, क्योंकि यहाँ पर मेरा सबसे प्राइमरी फोकस रहेगा कि इसकी रिपोजिटरी को सेट करना। बिना रिपोजिटरी सेट किए आप किसी भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल नहीं कर सकते और ना ही अपने सिस्टम को अपडेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं गूगल को ओपन कर लेता हूँ।
उसके बाद मैं अपना टर्मिनल ओपन करता हूँ। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ कि लीफ पैड कैसे इंस्टॉल किया जाता है। जैसे ये केवल दिखाने के लिए कि फर्स्टली में हमें क्या प्रॉब्लम होती है, तो सबसे पहले मैं रूट में जंप करता हूँ, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था रूट में जाने के लिए। ये देखिए, अब सिंपली मैं कमांड टाइप करता हूँ A P T get install leafpad. ये देखिए यहाँ पर unable to locate package leafpad. ऐसा इसलिए क्योंकि आपकी रिपोजिटरी अभी सेट नहीं है और इसका प्रॉब्लम मैंने एक ईयर वन ईयर तक झेला था, यही प्रॉब्लम केवल मेरा मेरे में कैसा ऐसा नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले आपको सोर्स लिस्ट को ओपन करना है, जो ए पी टी फोल्डर में ई टी सी के ए पी टी के अंदर जो सोर्सेज डॉट लिस्ट है उसे ओपन करना है। उसमें जो है kali linux की रिपोजिटरी को ऐड करना है। तो अगर ये रिपोजिटरी यहाँ पर मैंने ऐड की हुई है, अगर आप में ऐड हुआ है तो आप सिंपली ए पी टी अपडेट कर लीजिए। वैसे आप गूगल पर आइए, यहाँ पर सर्च कीजिए कैली रिपोजिटरी। कैली की ऑफिशियल साइट साइट पर इसकी रिपोजिटरी अवेलेबल होती है, तो आपको उसकी ऑफिशियल साइट पर चलना है। ये देखिए आप रिपोजिटरी देख सकते हैं। अगर ये रिपोजिटरी थोड़ी स्लो लगे तो नेक्स्ट कमेंट रहेगा, अगर इस वीडियो पर अच्छा रिस्पांस रहा कि तब आने वाले समय में मैं इस पर भी वीडियो बना दूंगा कि कैसे रिपोजिटरी की स्पीड को बढ़ाते हैं, कैसे अपने सिस्टम की स्पीड को बढ़ाते हैं kali linux में। तो यहाँ पर मैं इसकी रिपोजिटरी को कॉपी कर लेता हूँ। इस रिपोजिटरी का यूज मैं सोर्सेज डॉट लिस्ट में करूँगा। ये देखिए, तो मैंने उस रिपोजिटरी को यहाँ पर पेस्ट कर दिया और मैं यहाँ से एक एस आर सी को हटा देता हूँ। ये देखिए हमारी रिपोजिटरी फाइनली रेडी हो चुकी है। तो अब उसके बाद मैं इसे अपडेट कर देता हूँ। तो उसके लिए मैं कमांड टाइप करता हूँ A P T get update. यहाँ पर मेरी रिपोजिटरी अपडेट हो रही है, तो इसे अपडेट होने में थोड़ा टाइम लग सकता है। आ, इस वीडियो को मुझे पॉज करना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा तो टाइम लगेगा, क्योंकि यहाँ पर मेरी अभी इंटरनेट स्पीड काफ़ी स्लो है। आ, मुझे करीब करीब पाँच घंटे या चार घंटे तो डेफिनेटली हो गए हैं, क्योंकि हर प्रोसेस करने में मुझे इस वीडियो को शूट करने में मुझे काफ़ी टाइम लगा है। सिंपली आपको क्या करना है, आ, इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट तीनों करना है। फिर उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करना है। अब मैं A P T get update हमारा कंप्लीट हो चुका है। फिर उसके बाद मैं लीफ पैड को इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो मैं कमांड टाइप किया A P T get install leafpad. यहाँ पर मेरा इंस्टॉलेशन प्रोसेस शुरू हो चुका है। यानी अब देखिए, अब अपने linux को देखिए कितनी बेहतरीन तरीके से, कितने अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। हमने इसमें सभी प्रॉब्लम को फिक्स कर दिया है, जैसे कि उसके रिपोजिटरीज, उसके माउस के।
अब
ये प्रॉब्लम जो है काफ़ी बेसिक प्रॉब्लम है, वैसे इसका ज़रूरत हमें डेफिनेटली पड़ता है। तो यहाँ पर मेरा लीफ पैड इंस्टॉल हो चुका है, तो अब मैं लीफ पैड को ओपन करके दिखा देता हूँ और इस वीडियो को भी मैं अब क्लोज करता हूँ क्योंकि काफ़ी टाइम हो चुका है। ये देखिए यहाँ पर मेरा लीफ पैड इंस्टॉल हो चुका है। सिंपली मैं लीफ पैड को ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए, आई होप कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो बस इस वीडियो को मैं यहीं समाप्त करता हूँ। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video. See you soon. Good bye.